Hello everyone, I am your science teacher and our YouTube channel is U V S classes. So आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं science class eighth chapter number one NCERT book से हम करेंगे। सो, चैप्टर का नाम क्या हमारे? Crop production and management. Crop means होता है फसल। तो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे फसल को कैसे उगाया जाता है, कैसे बोया जाता है, उनमें कौन कौन से टूल लगते हैं, जो भी उसकी प्रोसेस रहती है, हम इस पूरे चैप्टर में फसल के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम define करेंगे, उनका डिस्क्रिप्शन करेंगे, फिर हम उसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। और जो भी आपको प्रॉब्लम हो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, फिर डाउट सेशन वाली वीडियो में हम आपके सारे वो डाउट क्लियर करेंगे। सो हम आगे बढ़ते हैं। व्हाट इज एग्रीकल्चर? कृषि क्या होता है, खेती क्या होता है? The term agriculture is derived from two Latin word, ager means field and culture means cultivation. Agriculture thus is the cultivation of field और लैंड। एग्रीकल्चर वर्ड जो रहता है वो लैटिन वर्ड के टू वर्ड से मिलकर बना है। तो एगर मीन्स क्या होता है? फील्ड। फील्ड मीन्स होता है खेत एंड कल्चर मीन्स कल्टीवेशन। खेत पर कुछ भी बोना, कुछ भी उगाना। तो इस एग्रीकल्चर का मतलब क्या होता है? खेत पर कुछ भी बोना या उगाना, तो हम उसे बोलते हैं खेती। आइए अब आगे बढ़ते हैं। क्रॉप। क्रॉप क्या होता है? फसल। When plants of the same kind are cultivated at one place on a large scale, it is called a crop. एक ही जगह पर बहुत सारी मात्रा में प्लांट उगाने को क्या बोलते हैं? क्रॉप, फसल। जैसे आप यहाँ पर देख ही रहे हैं डायग्राम में। सो क्रॉप कितने प्रकार की होती है, कितने टाइप्स होते हैं क्रॉप के? दो टाइप्स होते हैं। कौन कौन सी होती है? एक तो खरीफ क्रॉप होती है और एक रबी क्रॉप होती है। खरीफ क्रॉप क्या होती है? The crops which are sown in rainy season are called kharif crops. Rainy season में जो उगाई जाती है उसे हम क्या बोलते हैं? खरीफ क्रॉप। रेनी सीजन में जो उगाई जाती है उसे क्या बोलते हैं हम? खरीफ क्रॉप। और जो विंटर सीजन में उगाई जाती है हम उसको क्या बोलते हैं? रबी क्रॉप। जो विंटर सीजन में उगाई जाती है उसको क्या बोलते हैं? रबी क्रॉप। रेनी सीजन जो हमारा होता है वो कब से कब तक होता है? जून से सितंबर तक। जून से सितंबर तक। विंटर सीजन जो हमारा होता है वो कब से कब तक होता है? अक्टूबर से मार्च तक। खरीफ क्रॉप के आप एग्जाम्पल हम देखते हैं कौन कौन से होते हैं। पैडी। पैडी मीन्स क्या होता है? धान। किसी को पता ना हो शायद धान क्या होता है। धान ये होता है कि चावल जो कॉर्डेड रहते हैं तो उसके अंदर, जिसके अंदर से चावल निकलते हैं उसको बोलते हैं धान। मेज। मेज मीन्स क्या होता है? मेज मीन्स होता है मक्का। सोयाबीन, कॉटन, कॉटन मीन्स रुई, ग्राउंड नट, ईटीसी। अब हम देखते हैं रबी क्रॉप। रबी क्रॉप के क्या क्या एग्जाम्पल होते हैं? वीट, वीट मीन्स गेहूं, ग्राम, ग्राम मीन्स चना, मस्टर्ड, मस्टर्ड मीन्स सरसों, पी, ईटीसी।
अब हम आगे बढ़ते हैं एग्रीकल्चर Practices. एग्रीकल्चर Practices क्या होता है? All the activity of the farmer are called agriculture practices. Agriculture मतलब खेती करने के लिए जो किसान पूरी प्रोसेस करता है उसको क्या बोलते हैं हम? एग्रीकल्चर Practices. तो सबसे पहले क्या होता है? प्रिपरेशन ऑफ सॉइल। सॉइल को प्रिपेयर करना। सॉइल को प्रिपेयर कैसे करते हैं? टिलिंग द सॉइल। सॉइल को टिल करके। सॉइल को टिल करके मतलब कि उसको उसमें खोद कर, सॉइल को खोद कर या उसमें जगह बनाकर, उसको बी, उसमें बीज के लिए जगह बनाकर प्रिपरेशन ऑफ सॉइल होता है। फिर उसके बाद में होता है सोइंग। सोइंग मीन्स होता है बीज को बोना। सोइंग मतलब क्या होता है? बीज को बोना। फिर उसमें क्या होता है? एडिंग मैन्योर एंड फर्टिलाइजर्स। उसमें फिर मैन्योर और फर्टिलाइजर को हम ऐड करते हैं। इरिगेशन। इरिगेशन मीन्स क्या होता है? सिंचाई। सिंचाई मीन्स ये होता है कि जब प्लांट को टाइम टाइम पर पानी देते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं? सिंचाई। प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड। वीड्स से उनकी प्रो-, उनको प्रोटेक्ट करना। तो वीड्स क्या होते हैं? वीड्स ये होते हैं अनवांटेड प्लांट जो ना चाहते हुए भी उग जाते हैं। जैसे आपने कभी देखा होगा कि रेनी सीजन में, अ, ग्राउंड में छोटे-छोटे पौधे उग जाते हैं, तो वो क्या होते हैं? वीड्स। जो यदि फसल के आसपास हो जाते हैं तो उनकी ग्रोथ नहीं हो पाती अच्छे से, इसलिए उनको प्रोटेक्शन चाहिए रहता है वीड से। देन उसके बाद में आता है हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग मीन्स क्या होता है? फसल को काटना, कटाई, हार्वेस्ट करना फसल को। देन उसके बाद में आता है स्टोरेज। स्टोरेज मीन्स होता है फसल को रखना, अच्छे से उनका रख रखाव करना, क्योंकि यदि वो अच्छे से रख रखाव नहीं करेंगे तो या तो वो सड़ जाएँगे या फिर उनमें कीड़े लग जाते हैं। तो इसलिए फसल का सबसे मेन जो प्रोसेस होती है वो होती है स्टोरेज की। सो, अभी हम इन सब के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं प्रिपरेशन ऑफ सॉइल को। सॉइल को प्रिपेयर करने में कौन-कौन से टूल लगते हैं इसके बारे में हम अब पढ़ते हैं। एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट, इसका मतलब क्या होता है कि जो भी एग्रीकल्चर को करने में काम आते हैं वो टूल्स। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे प्लग के बारे में। This is being used since ancient times for tilling the soil, adding fertilizer to the crop, removing the weeds and turning the soil. It is made of wood and is drawn by a pair of bulls or other animal. इसका मीन्स क्या होता है कि ये खेतों में काम आते हैं, खेतों में मैंने अभी जैसे आपको बताया था कि प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, सॉइल को प्रिपेयर करने के लिए क्या होता है कि सॉइल में एक लाइन बनाना पड़ती है, बीज के लिए जगह बनानी पड़ती है, तो ये इसलिए काम आता है। आपने कभी देखा होगा कि दो बैल आगे चलते हैं और उसके पीछे वो एक हल टाइप रख रहा है, तो यही वही रहता है। तो इसमें ये वाला जो हिस्सा रहता है इसका, ये क्या होता है, नुकीला होता है। नुकीला होने से ये सॉइल में अपनी, अम, बीजों के लिए जगह बनाते जाता है। ये एंशिएंट टाइम्स में बहुत ज़्यादा, अभी तो हम ट्रैक्टर से करते हैं, वो भी हम अभी आगे पढ़ेंगे। ये एंशिएंट टाइम मतलब ये पहले वाले टाइम के टूल से। हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं होय। होय क्या होता है? It is a simple tool which is used for removing weeds and for the loosening the soil. It has a long rod of wood और iron, a strong board and bent plate of iron is fixed to one of its end and work like a blade. It is pulled by animal. यह भी एनिमल्स के थ्रू ही चलता है। इसमें क्या होता है, ये जो रॉड रहती है, ये जो इनकी लाइन रहती है, ये या तो आयरन की होती है या फिर वुड की होती है, मतलब लकड़ी की होती है या तो ये लोहे की होती है। इसमें एक हैंडल होता है, इसमें ये ब्लेड होती है, ये भी प्लग की तरह ही काम करता है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, cultivator. Cultivator क्या होता है? Nowadays ploughing is done by tractor driving cultivator. The use of cultivator saves labour and time. ये जो रहता है cultivator, ये कैसे काम करता है? तो ये क्या होता है कि यह सॉइल में जैसा आप देख सकते हैं कि ये अपनी ये बीजों के लिए जगह बनाता है और ये एक ही साथ में कितनी सारी जगह बनाता है, जबकि पहले वाले जो टूल्स यूज होते हैं वो एक बार में एक ही जगह बनाते हैं, पर ये क्या होता है, ये बहुत सारी एक ही बार में बहुत सारी जगह बना देता और प्रॉपर डिस्टेंस में बनाता है, जो जिससे हमारा टाइम भी बचता है और लेबर भी बचते हैं, मतलब इंसान का काम भी कम हो जाता है। देन अब आता है seed drill. Seed drill के काम करता है। Nowadays the seed drill is used for sowing with the help of a tractor. This sows the seeds uniformly and distance and depth. Sorry, ये ए नहीं पी है, डेप्थ। तो क्या होता है कि ये जो होता है ये ट्रैक्टर में लगा रहता है और ट्रैक्टर में इसमें ये फनल टाइप होता है, फनल टाइप होता है, इसमें से बीज अंदर डालकर और फिर ये जो हमने वो सॉइल को टिलिंग करा था उसमें सारे बीज लगाए जाते हैं, बोए जाते हैं। अब हम इसके बारे में और आगे बढ़ेंगे, पर वो अब नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। So thanks.